Hello friends, welcome back to my channel Yasmeen kitchen hub. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सिंपल, इजी, delicious खजूर का हलवा बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए इसका कलर कितना आयरन से बिल्कुल भरपूर इसका कलर है और बिल्कुल सॉफ्ट हमारा हलवा रेडी हुआ है। आपको हीमोग्लोबिन लेवल अगर आपका कम है तो आप इसे ज़रूर से बनाइए और ट्राई कीजिए, आप इसे बहुत इंजॉय करेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट हमारा खजूर का हलवा रेडी हुआ है। देखिए कितना सॉफ्ट है, देखने से ही आपको पता चल रहा है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हलवा बनाने के लिए हमने 250 ग्राम खजूर ले ली है, इसकी हमने गुठलियाँ रिमूव कर ली हैं। हलवा बनाने के लिए हमें थोड़ी मॉइस्चर वाली खजूर चाहिए। ड्राई खजूर का हम यूज़ नहीं करेंगे, उससे हमारा हलवा अच्छा नहीं बनता है। अब हम इसमें वन कप पा, गर्म पानी ऐड करेंगे। गर्म पानी ऐड करने से हमारी खजूर सॉफ्ट हो जाएंगी और इसे हम आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आधे घंटे के बाद हमारी खजूर बिल्कुल स्मूथ हो चुकी है, बहुत सॉफ्ट हो चुकी है हमारी खजूर। अब हम इसे एक मिक्सी के जार में डालकर इसका एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। ये देखिए बैटर हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसमें वन फोर्थ कप घी ऐड करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए 10 से 12 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। जब तक हलवा हमारा सारा घी एब्जॉर्ब नहीं कर लेता तब तक हम इसे भूनते रहेंगे। देखिए 10 मिनट के बाद हलवे ने हमारा अच्छे से सारा घी एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इसमें हाफ टी टेबल स्पून घी और ऐड करेंगे और इसे भी हम चार से पाँच मिनट कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे। हलवे को भूनते हुए फ्रेंड्स हमें पाँच मिनट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं और हलवे ने हमारा सारा घी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इसमें हाफ टी स्पून घी और ऐड करेंगे और इसे भी हम पाँच मिनट के लिए कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे। जब तक हमारा अच्छे से घी एब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक हम इसे कंटिन्यू भूनते रहेंगे। जितने अच्छे से हम हलवे की भुनाई करेंगे इतना ही टेस्टी हमारा हलवा रेडी होएगा। देखिए हलवे का हमारा बिल्कुल कलर चेंज हो गया है। इतने अच्छे से हमने इसकी भुनाई करी है। अब हम यहाँ पर हाफ टी स्पून घी और ऐड करेंगे। इसे भी हम कंटिन्यू चलाते हुए पाँच से छः मिनट के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम हम अपना मीडियम रखेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट के बाद हमारा हलवा अच्छे से भुन चुका है। ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा हलवा भुन चुका है। अभी हम इसे दो मिनट मज़ीद भूनेंगे। अब हम इसमें three table spoon cornflour use करेंगे। इसमें हम दो से तीन टेबल स्पून पानी मिलाकर एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। ध्यान रहे हमारे बैटर में कोई लम्स नहीं होना चाहिए। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब हम इसे अपने हलवे में ऐड करेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए और भून लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हलवे को भूनते हुए हमें तीन मिनट हो चुके हैं। इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी हो चुकी है, कितनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी में ये आ चुका है। अभी हम इसे दो मिनट और मज़ीद भूनेंगे। ये देखिए दो मिनट के बाद हमारा हलवा एकदम थिक हो चुका है। अब हम यहाँ पर हाफ टी स्पून घी और ऐड करेंगे। इसे हम पाँच मिनट मज़ीद और भून लेंगे ताकि हमारे हलवे में कॉर्नफ्लोर का कच्चापन ना रहे और बिल्कुल परफेक्ट हमारा हलवा रेडी हो। ये देखिए पाँच मिनट के बाद हमारा हलवा अच्छे से भुन चुका है, घी सारा हमारा एब्जॉर्ब हो चुका है। अब हम यहाँ पर अपने चॉप किए हुए काजू और बादाम ऐड करेंगे और इसी के साथ हम यहाँ पर हाफ टी स्पून घी ऐड करेंगे और इसे भी हमें पाँच से छः मिनट कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, हलवा हमारा अच्छे से भुन चुका है, बिल्कुल परफेक्ट हमारा हलवा रेडी हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से हमारा हलवा भुन चुका है और हलवे ने घी भी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। अभी हम इसे दो मिनट मज़ीद और भूनेंगे। ये देखिए, हलवे को हमने दो मिनट मज़ीद और भून लिया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक मोल्ट में ट्रांसफ़र करेंगे। इसे हम एक स्पैचुला की हेल्प से सेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। हलवा हमारा बिल्कुल परफेक्ट सेट हो चुका है। जितना परफेक्ट हम अपना हलवा सेट करेंगे, इतने ही परफेक्ट हमारे पीस कट होंगे हलवे के। ये देखिए पाँच मिनट के बाद हमारा हलवा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसके पीसेस कट करते हैं। पीसेस आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कट कर सकते हैं। सुपर हेल्दी एंड delicious हमारा हलवा रेडी हो चुका है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।